आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हलो एब्रिवन इस वीडियो में Types of Cooperative Societies के बार में बात करेंगे ठीक है कितने Types की Cooperative Society होती है तो पहला आगे Consumer Cooperative Society ओके, Second है Producers Cooperative Society फिर आजाती है Marketing Cooperative Society, फिर आजाती है Farmers Cooperative Society फिर आजाती Credit Cooperative Society और Last में है Cooperative Housing Society ओके, तो ये Six Types की Cooperative Societies को हमने डिस्कस करना है अब इन सब को हम डिटेल में पढ़ेंगे ओके, तो पहला आगया Consumer Cooperative Society Consumer Cooperative Society से क्या मतलब होता है कि वो Eliminate कर दे Middleman को ताकि Establish करे Direct Link with Producers अब हमने ये Features में भी पढ़ा था Corporative Society का एक Feature होता है कि वो Middleman को Eliminate कर दे मतलब मिदिलमन को हटा दे ताकि वो सिधा Direct Producer या Manufacturer से ले सके और इस वज़े से उनकी जो Cost होती है वो भी Reduce हो सके तो इक अंदी में Cooperative Society का क्या ओब्जेक्टिव है कि वो Eliminate करे Middleman को और Direct Link करे Producer से It Purchases Goods of Daily Consumption Directly from Manufacturer अब Daily Consumption के Goods होते हैं वो Directly Manufacturer से ले सकते हैं या Wholesaler से ले सकते हैं और Sell them to the member at reasonable price क्या मतलब हुआ Consumer Cooperative Society का कि वो Eliminate कर देती है Middleman को ठीक है और एक Direct Link कर देती है Producer के साथ और वो Goods प्रचेस करती है जो Daily Consumption हो ठीक है या तो वो Manufacturer से ले सकती है या Wholesaler से ले सकती है और अपने Members जो उसके Corporative Society के Members होते है उनको एक Reasonable Price पे Product को दे सकते है तो Consumer Cooperative Society Hope आपको Clear हो गया अब हम देखते है Producers Corporative Society Producers Corporative Society से क्या मतलब होता है इसका Main Aim यही होता है कि वो Help करें Small Producers को जो Cannot Easily Collect Various Item of Production and Face some Problem in Marketing क्या मतलब हुआ कि Producer Corporative Society से कि उनका एक Main होता है कि वो Small Producers को ध्यान में रखे और उन से सीधा ले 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 चीज़ें जिनके पस Marketing Technique होती नहीं है जादा तो वो उनी Small Producers से Collect कर लेती है Various Item of Production जो Production के लिए होती है जिनके पास Problem होती है Marketing की जो Problem Face करते है Marketing की अब आजाती है हमारी 10 Society Purchase Raw Material जो Society होती है वो क्या Purchase करती है ले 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 लेती है Tools ले ले लेती है Equipment कर लेती है और Other Items ले ले लेती है कहां किसमे Large Quantity में ले ले लेती है किन से Small Producers से जिनके पास Marketing Technique नहीं होती है और यह सारी चीज़े को प्रोवाइड कर देती है, अपने मेंबर्स को किस प्राइस पर करती है, रीजनेबल प्राइस पर, अगर हम कंक्लूड करें कि इस सोसाइटी का एम होता है, कि वो अपने स्मॉल प्रोड्यूसर से माल को इखटा करें, जिनके पांस मार्किटिंग टेक कम होती है और वो प्रॉब्लम स्थे करते हैं मार्किटिंग टेकनीक में, और यही सारी सोसाइटी रॉम मेर्स परचेस कर लेती है, एकृत्मेन परचेस कर लेती है, जिसको को को मेर्किश है, यह परफॉर्म करते है वेरियस मार्केटिंग फंक्शन लाइक रांस्पोर्टेशन वेरहाउसिंग पाकेचिंग ग्रेडिंग मार्केटिंग रिसर्च एक्सेक्टरा फॉर्ड बेनिफिट ऑफेडिट उप्लोई क्या मतलब होता है कि मार्केटिंग कॉपरेटिज सोसाइटी निवार फंक्षन करती है वेरल मार्केटिंग टेखनीक जैसे कि हमने देखा रांसपोर्टेशन करते है या वेर हौसिंग देदी जैकर बलकेटिंग ग्रेडिंग देदेती है रिसर्च कर देती है अपने मेंबर्स के लिए किसको benefit कर रहा है उनके members को ठीक है the production of different members is pooled together and sold by the society at a group price क्या मतलब कि सारे members का जो different होते है ना उनको pooled together कर देती है घटा कर देती है और फिर वो society में बेच देती है अच्छे prices पे ठीक है यह अपने उन producers से बात कर रहे हैं जिसके पात marketing technique नहीं होती है और उनको marketing functions provide कर देती है transportation, warehousing की और बाद में सबसे ultimately वो सबके इखटे करके pooled together करके society में बेच देती है किस पे अच्छे price पे ताकि वो producers को अच्छा profit मिले है ठीक है अब fourth point में अगर हम देखें यहाँ जाते है farmers cooperative society farmer cooperative society से क्या मतलब होता है कि कहीं बारी small farmer होते हैं ठीक है join together or pool their resources for cultivating the land collectively अब चोटे चोटा farm है उनका तो वो क्या करें सारे इखटे मिलके एक land को collectively उसमें cultivation कर देते हैं cultivation क्या मतलब बोना होना सब कुछ इखटे करते हैं उसके बाद वो society क्या provide करते हैं उनको better quality seat अब इसको cooperative society का क्या objective है कि उन farmers को अच्छी quality अगर चाहिए कहीं बारी खेतिवाड़ी में और other modern techniques दे ताकि वो cultivation of crops को easily कर पाएं ठीक है और उसके बाद वो क्या देती है यह provide भी करती है opportunity एक opportunity भी प्रोवाइड करती है of cultivation on large scale और साथ की साथ वो एक opportunity देती है कि वो सारी cultivation को जो खेतिवाड़ी हो रही है उनको large scale पे दे सके ओके तो fourth point हमारा अगर हम conclude करेंगे यहाँ पे तो क्या कहें कि यह वो society होती है जो अपने small farmers को खेतिवाड़ी करने वाले लोगों को एक resources provide करती है good quality seeds की तरह fertilizer की तरह machinery की तरह जो सारे cultivate करते हैं अपने land को collective ले ठीक है एक opportunity भी provide कर रहे है ताकि वो cultivate कर सके अपने land को large scale के अब fifth point पे आ जाते हम इसमें लिखा हुआ है credit cooperative society अभी three marks से एक individual question भी आ सकता है very important है तो ध्यान से देखे credit cooperative society अब credit cooperative society वो होती है जो अपने members को protect करती है from exploitation by moneylenders आपकें वारी क्या होते हैं members होते हैं न जो cooperative society को होते हैं हो कहीं से भी आ सकते हैं learn किसान भी हो सकते हैं ठीक है खेति बाड़ी हो tobale这么 small consumer ये producers भी हो सकते हैं तो वो सब चीजे moneylender से उनको exploit करने से बचाती हैं ठीक है क्योंकि कई moneylender क्या होते हैं छोटे खेती बाड़ी किसानों से ज्यादा पैसे ले लेते हैं ठीक है rate of interest ज्यादा होता है ये small producers जो होते हैं उनको loan बहुत ज्यादा महंगा मिलता है ठीक है interest rate बहुत ज्यादा होता है तो उन सब को exploitation से बचाने के लिए credit cooperative society help करती है तो ये क्या करती है वो उनी members को जिनको loan की जरूरत होती है जिनको interest rate बाहर से बहुत ज्यादा high मिल रहा होता है उनको loan provide कर देती है and their member at easy terms and reasonable low rate of interest और क्या कर देती है एक easy terms पर देती है और rate भी जो होता है वो less होता है मतलब कि reasonable low rate of interest होता है ओप आपको समझ में आगे credit cooperative society एक बार हम सिर इसको conclude करें कि ये अपने members को protect करती है ताकि वो exploit ना हो किससे moneylender से moneylender कौन है जो loan दे रहे हैं ठीक है और वो कैसे protect करती है या तो उनको loan दे देती है easy terms पर और साथी साथ low rate of interest पर ओके तो फिफ्ट पॉइंट हमारा clear हो गया यहाँ पर अब हम देख लेते हैं फिफ्ट पॉइंट जो है cooperative housing society यह last type of cooperative society हमने discuss करने है तो देखें इसको इसका aim क्या होता पहले तो इसका main aim होता है कि आप provide कर सके houses to people with limited means income at reasonable prices क्या मतलब हुआ इसका यह aim है कि उस इंसान को घर मिले जिसके पास पैसे कम है यह limited means है limited income है ठीक है और वो भी जो घर मिले वो reasonable price से हो ठीक है तो यह ही हो गया the main aim is to provide houses to the people with limited means income and reasonable price ठीक है तो कहीं बारी क्या होता है कि government भी कहीं बारी policies कर देती है ठीक है और यह हां पर cooperative society कर गए है ओके तो यह था हमारे six types of cooperative society जो इस वीडियो में हमने discuss करें होप आपको पसंद आया हूँ thank you for watching क्लासिक्स चुट्वेल से लेके meet IIT जेही means और advanced के लेवल ताथ मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलूट करे doubtnet app या what's up कीचे अपने doubt आट 400 400 चार सो पर